हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपके इंग्लिश सेंटेंसेस करेंगे जिसमें आपको क्या करना है, मेरे साथ साथ बोलेंगे और ये सभी सेंटेंसेस आप अपनी नोटबुक में लिखेंगे, ठीक है? और साथ में दे आर वेरी इंपॉर्टेंट, आपको सभी याद भी होने चाहिए। फाइन। नाउ सबसे पहले हमारा देखिए सेंटेंस में क्या लिखा हुआ है आपके आगे, उससे पूछने का कोई फ़ायदा नहीं है। इसकी इंग्लिश क्या होगी हमारी, it is no use asking him, यानी उसको कोई फ़ायदा नहीं है, आस्किंग पूछना यानी, ठीक है। नाउ तुम इससे बच नहीं सकते। जब आप किसी को बता रहे होते हो कि हाँ अब आपने गलती की है तो आप बच नहीं सकते हो, तो उसके लिए आप क्या बोलोगे, you can not, you can't escape from this, यानी एस्केप यानी बच नहीं सकते, ठीक है, you can't escape from this. क्या कहा तुमने, what did you से। जब आप किसी को गुस्से में कहते हो ना कि हाँ दोबारा बोलना, रिपीट करना जरा, क्या कहा तुमने अभी, तो आप इस सेंटेंस में आप क्या बोलेंगे, what did you से। एंड अपने दिमाग का इस्तेमाल करो। कई बार मम्मा गुस्सा हो जाती है या पापा गुस्सा हो जाते हैं, what did they से कि हाँ बेटा अपने दिमाग का इस्तेमाल करो, आप गलत काम कर रहे हो, है ना। तो इसको हम इंग्लिश में अगर बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, यूज योर ब्रेन। ब्रेन मतलब दिमाग। क्या सेंटेंस बोलेंगे, रिपीटेड, यूज योर ब्रेन। केक तैयार होने में पंद्रह मिनट लगेंगे, यानी आप अगर मम्मी आपकी केक तैयार कर रही है, आप मम्मी से पूछ रहे हैं मम्मा कितनी टाइम लगेगा आपको बनाने में, तो आपकी मम्मी ने क्या बोला आंसर में कि केक तैयार होने में पंद्रह मिनट लगेंगे। तो आपको आंसर में क्या लिखना होगा, द केक विल टेक, यानी लेगा time, fifteen minutes to prepare, यानी तैयार होने में उसको फिफ्टीन मिनट लगेंगे, ठीक है। नेक्स्ट इज पानी भरकर बह रहा है, नल बंद करो। या इसका मतलब क्या हो गया कि पानी ओवरफ्लो हो रहा है, बाल्टी भर चुकी है, बकेट भर चुकी है और पानी को बंद करने की ज़रूरत है। तो हम इसको इंग्लिश में बोलेंगे तो क्या बोलेंगे, अगर आपको किसी को बोलना है कि टैप ऑफ करने के लिए, the water is running over, turn the tap off. Tap यानी हमारा नल या टूटी भी आप दूसरी लैंग्वेज में यूज करते हैं। टैप ऑफ का मतलब हो गया बंद करो। तो आप क्या बोलेंगे इसको, the water is running over, turn the tap off, ठीक है। नेक्स्ट इज चाय को गरम कर दो।
मान लो चाय ठंडी हो चुकी है, उसको आप किसी को गर्म करने के लिए दोबारा बोल रहे हैं या आपकी मम्मा बोल रही है आपको दोबारा गर्म करने के लिए, तो आपको क्या वर्ड यूज करना होंगे? अपनी मम्मा को भी सिखाने की कोशिश कीजिए। क्या बोलेंगे? हीट अप द टी, कि चाय को हीट यानी गर्म करना, टी मीन्स चाय, और चाय को गर्म कर दो, heat up the tea. Okay, <clears throat> now the next one is, क्या मैंने आपको सही समझा? Did I get you right? Right मतलब सही समझा मैंने क्या आपको, कि हो सकता है मैं किसी को गलत समझ रही थी बार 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 बार, उसने मुझे कंप्लेन किया कि तुम मुझे समझते नहीं हो, तो हो सकता है जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी अब वो क्लियर हो चुकी है, तो वो आपसे क्या पूछ रहा है कि अब तो मैंने सही समझा ना आपको, तो आप क्या बोलेंगे फिर? Did I get you right? Next is, चलो कुछ नया सीखते हैं। Let's learn something new. अब आपकी टीचर हैं, जैसे आपको कुछ नया सिखाती हैं या आप कोई नया गेम स्टार्ट कर रही है मैम एज अ एक्टिविटी के लिए, तो मैम आपसे क्या कहेंगी कि चलो आज कुछ नया सीखते हैं, आज नया गेम करते हैं। तो what she will say? Let's learn something new. Something में आपका कुछ भी आ सकता है, एनी गेम आ सकती है, any activity it can be there. तो आप क्या बोलेंगे आपके टीचर आपको? Let's learn something new. Next is, मेरे हाथ में झुनझुनी आ गई है। मेरे हाथ में झुनझुनी आ गई का मतलब क्या होता है? My arm has gone to sleep. अब कई बार आपने भी नोटिस किया होगा, आपका पैर जब बोलते हैं कि हाँ मेरा हाथ सो गया है या मेरा पैर सो गया, तो एक झन्नाटा लगता है आपको अपनी बॉडी में। अगर पैर सो गया है तो आपका पैर सुन्न हो जाता है, लाइक, है ना, और उसको थोड़ी देर बाद आप हिलाएँगे, मूव करेंगे तो वो झनझनाहट लगती है आपको अपने हाथ में या वो पैर में भी हो जाता है। तो आपकी मम्मा अपने आपको यही समझाती है ना, हाँ बेटा कोई बात नहीं, पैर सो गया है, इसको थोड़ा सा हिला लो, अदरवाइज कुछ टाइम बाद ये नॉर्मल हो जाएगा। तो ऐसे सेंटेंस के लिए क्या बोला जाता है? My arm has gone to sleep.